खबर जूदपूर के फलोदी से है जहां राइका बाग शेत्र में भू माफियाओं के होसले लगातार बुलंद हो रहे हैं यहां शम्शान भूमी और मुख्य जल स्रोत की जमीन पर अतिक्रमन किया गया है यहां तक इस जमीन पर पक्के निर्मान कार्य भी जारी है इसको लेकर नगरपाली का प्रशासन को शिकायत की गई लेकिन प्रशासन भी फिलहाल मूख दर्शक बना हुआ है और उस जमी को आँशो मीटर दी हुई बता रहे है जबकि नगरपाली का उसकी कोई सुनवाई नहीं करा है मैं नगरपाली का में पूरा अपना जोर लगा चुका हूँ और यहां के नेता भी उनके साथ सामीर मिले हुए है पर इदर लुएन या कुवा है उसका पाणी था उसको भी बंद कर दिया गया है जबकि गवर्मेंट कहती है कि हम कुवे खुदवाते हैं और वो करवाते हैं तो यह काड़े तो होई नहीं रहा है